शादी किसी की भी जिन्दगी का एक बड़ा दिन होता है और बहुत से लोग इसकी तैयारी बहुत पहले ही करना शुरू कर देते हैं जानवी कपूर भी उन्हीं लोगों में से एक है जानवी कपूर ने एक इंटर्व्यू में खुलासा किया कि उन्होंने अपनी शादी को लेकर अभी से सारी चीज़ें तैय कर ली है जानवी कपूर के फैंस को उनकी जिंदगी और लव लाइफ के बारे में जानने की उच्छता हमेशा रहती है अब जानवी ने अपनी डेटिंग सीन्स का खुलासा तो नहीं किया लेकिन हाली में एक इंटर्व्यू में वेडिंग प्लान्स जरूर बताए है जी हाँ तो आपको बता दे कि आज जानवी कपूर अपना जन्म दिन मना रही है आज जानवी कपूर का जन्म दिन है और उनके जन्म दिन के मौके पर उनका एक इंटर्व्यू काफी वाइरल हो रहा है जिस इंटर्व्यू में उन्होंने अपने शादी के प्लान के बारे में इस इंटिव्यू के दौरान जानवी कपूर ने एक परफेक्ट शादी के अपने आईडिय के बारे में बताया उन्होंने कहा कि मैं ऐसा कुछ चाहती हूँ जो असली हो खास लोगों के बीच हो जैसी मैं हूँ उससे जुड़ा हो मुझे धूम धाम फैंसी धंग से शादी न जागाऊंगी मेरा पती लोंगी पहने का यह शादी एक प्राइवेट सरमनी में होंगी और हम केले के पत्ते पर खाना खाएंगे जहां जानवी कपूर के मुताब एक वहतिरूपती में किसी की शादी अटेंट करने गई थी जहां उन्होंने अपने समय को बहुत एंजोई यह शादी को लेकर भी उन्होंने यह बात देगी जानवी में अच्छी की लगती वह बड़े ऀवेंट में आकर्शन का सेंटर बनने से ड़ती है जानवी कपूर नहीं यह भी बताया कि उनहें त्रुपती जाना पसंद है उन्होंने कहा कि मातरूपती बहुत जाती हूं और जब जिन्दगी में तने बड़े कदम को उठाने की बात आती है तो मैं वहां उस शक्स से शादी करना चाहूंगी जिसे मैं प्यार करती हूं तो अपनी शादी को लेकर ये सारी चीज़े जानवी कपूर ने बताई है और आज जानवी कपूर अपना जंदन भी मना रही है तो आपको इस तर क्या कहना है कमेंट बोक्स में बताईए जोड़े रही है हमारे साथ नेक्स नाइन लाइफ से सुर्भिकर पॉर्ट